लोग ऐसा सोचते थे कि टाई और सूट लगा करके बड़े काम होते हैं। हमने कहा कि टाई और सूट की आवश्यकता नहीं है, धोती भी हो तो चलेगा, पर इसके अंदर होना ज़रूरी है। विज्ञान, विज्ञान किसी की बपौती नहीं है। यदि आज भी मेरी कोरोनिल डंके की चोट पर बिक रही है, मतलब हम सही हैं। जो प्रोपोगंडा करने, षड्यंत्र करने वाले लोग गलत हैं। हमने जो पहले दिन कहा था, आज हम भी उसी बात पर कायम हैं और हमारी कोरोनिल भी काम कर रही है। आज हम लोग एक लाख टन से ज़्यादा आंवला खरीदते हैं, एक लाख टन से ज़्यादा एलोवेरा खरीदते हैं, तो वो तो हज़ारों हज़ारों यानी कि कई सौ करोड़ का सामान खरीदा जाता है। तो एक एक किसान को यदि पाँच पाँच दस दस लाख रुपया भी पहुंचता है तो भी आप समझिए कि हम लाखों लाखों किसान परिवार को लाभ पहुंचा रहे हैं। तो कितना बड़ा योगदान है। एक करोड़ लोगों में से मान लीजिए भगवान ना करता कोई एक दो लाख लोगों की भी यदि प्राण की रक्षा हो गई, मृत्यु से बच गए, तो कितने बच्चे अनाथ होने से बच गए, कितने माँ बाप की गोद सूनी होने से बच गई। जब हमने पहली बार कहा कि अश्वगंधा कोरोना के लिए लाभकारी हो सकता है तो लोगों ने बहुत मजाक उड़ाया, बाकी को तो छोड़ दो, Ayurveda वालों ने भी भरोसा नहीं किया। लोगों को लगता है कि रातों रात में निकाल दिया, कोरोना आया तो बाबा ने दवाई बना दी। भाई उसके पीछे आपने देखा हमारे पास पाँच सौ से ज़्यादा टॉप लेवल के साइंटिस्ट हैं, वर्ल्ड के टॉप लेवल के साइंटिस्ट हैं कि बाबा ने सोचा और दवाई नहीं निकली, वो रात दिन काम करते तो चीज़ें होती हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर भी चाहिए, बौद्धिक क्षमताएं भी चाहिए। तो इंफ्रास्ट्रक्चर भी है पतंजलि के पास, बायोसेफ्टी लेवल थ्री लेवल का रिसर्च लैब हमारे पास है। हिंदुस्तान में इकलौती आयुर्वेदिक और यौगिक संस्थान किसी संस्था के पास है जो हमारे पास सेटअप है। और इसी तरह से इक्विपमेंट्स के लेवल पर यदि आप बात करें, दुनिया की बेहतरीन से बेहतरीन इक्विपमेंट्स है। ब्रेन की बात करें तो दुनिया का बेहतरीन से बेहतरीन साइंटिस्ट आज हमारे पास है। और टक्कर यदि दुनिया को यदि Ayurveda की प्रतिष्ठापना और Ayurveda को लेकर के जो एक तरह से दकियानुसी और बकवास जो करते हैं लोग, उनको जो जैसे कहते हैं ना करारा जवाब आज पतंजलि दे रहा है। और आज हम दुनिया का सबसे बड़ा ग्रंथ world herb encyclopaedia हम लोग हैं जिसने पहली चेक लिस्ट बनाई। दुनिया के अंदर लगभग तीन लाख साठ हज़ार तरह के पेड़ पौधे वनस्पतियाँ होते हैं, उनमें से करीबन साठ पैंसठ हज़ार जड़ी बूटियाँ पेड़ पौधे ऐसे जो औषधीय रूप में प्रयोग किए जा सकते हैं। दुनिया में कहीं ना कहीं रिसर्च के माध्यम से, ट्रेडिशनल मेडिसिन के माध्यम से बारह लाख से ज़्यादा हम लोगों ने रेफरेंसेज इकट्ठे करे हैं। अट्ठारह सौ से ज़्यादा भाषाएं उन वनस्पतियों को हमने इकट्ठी की है। दो हज़ार से ज़्यादा ट्राइबल्स की जो हमने उसके अंदर हम लोगों ने उनकी यूज जो जो ट्रेडिशनल जो उनके यूज होते हैं उनको हमने उसके अंदर डाला हुआ है। कोई, कोई एलोपैथी डॉक्टर पास जाए वो कहेगा आयुर्वेदिक तो नहीं खाता, खाता है तो बंद कर दे। भाई वो किस अधिकार से इस बात को कह सकता वो आदमी? तेरे को Ayurveda का जब कक्खा नहीं पता है, तुमने कुछ पढ़ा नहीं है, जाना नहीं है, क्यों? क्योंकि एक, या तो वो अज्ञानता में है या तो प्रायोजित षड्यंत्र का पार्ट है। एलोपैथिक में कोई दवाई नहीं, Ayurveda से दवाई आ गई, उनको कैसे सहन हो सकता है? उन षड्यंत्रकारियों को तो आपको पता है कि लाखों लाखों रुपए का बिल बनाना था। भाई कोरोना की दवाई नहीं, एक व्यक्ति हॉस्पिटल में एडमिट होता है, लाखों रुपए का बिल बनता तो फिर काय का बन रहा भाई? राजनीति वो होनी चाहिए जहां अच्छे कार्यों को हम विघ्न न डालें। तो अभी भी बहुत सारे विभाग हैं, डिपार्टमेंट हैं, छोटी-छोटी चीज़ों में इंटेंशनली टारगेट किया जाता है और आप जानते हैं कि मीडिया के लिए मसाला चाहिए होता है।
हम Patanjali yog peeth के माध्यम से इस पांडुलिपि को अगर देखें तो प्रॉपर वे से पब्लिश करके इस फॉर्म में लेकर के आ रहे हैं।
मुझे बताते हुए बहुत खुशी का अनुभव है कि इसमें लगभग 70% हमारे पास गर्ल साइंटिस्ट हैं।
और उसी Patanjali Research Institute के औषधीय पौधों के उद्यान में मैं खड़ा हूँ और वस्तुतः उसी उद्यान का एक हिस्सा है ये ये चिड़ियाघर एक तरह से आप छोटा सा कह सकते हैं, जो कि अलग तरीके से बनाया गया है। यहाँ पे अलग-अलग प्रजाति की चिड़िया हैं, मतलब बतख हैं, कबूतर हैं, पैराकीट है, तोता है और यहाँ शुतुरमुर्ग तक है। इसके अलावा यहाँ होने का जो मेरा प्रयोजन है वो यह है कि आपको यह दिखाया जाए कि जब आप Ayurveda का नाम सुनते हैं, जब आप Patanjali का नाम सुनते हैं, जब आप Baba Ramdev का नाम सुनते हैं, Acharya Balkrishna का नाम सुनते हैं, तो आपके मन में छवि बनती है कि एक भगवाधारी कोई व्यक्ति है और Ayurveda के नाम पे जड़ी बूटी वो खल मूसल में कुछ कूट रहा होगा। लेकिन जब मैं यहाँ पे घूमने लगा और वहाँ के लेबोरेटरीज में मुझे एक्सेस दिया गया और वहाँ जब हमने देखा कि वहाँ molecular biology, in vitro, in vivo और इस तरह के उच्चतम जो विश्व में सर्वोत्कृष्ट क्वालिटी की लेबोरेटरीज हैं, बायोसेफ्टी लेवल थ्री के स्तर की, और भारत में सिर्फ एक है, वो इसी रिसर्च इंस्टीट्यूट में है। तो वहाँ हमने देखा कि एक तरफ जिस Ayurveda को pseudo science बोला जाता है, उसी का दूसरा एंड ये है कि यहाँ पे बहुत ही सूक्ष्म स्तर की मॉलिक्यूलर बायोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री और फिर सेल्स के ऊपर जो है यहाँ पे लगातार काम चल रहा है। आज मेरे साथ Acharya Balkrishna जी हैं, जिनका योगदान चाहे योग हो या Ayurveda हो और भारतीय समाज और संस्कृति के लिए अगर Baba Ramdev से ज़्यादा नहीं तो कम भी नहीं है। दोनों का योगदान हमारे समाज और संस्कृति के लिए काफ़ी ज़्यादा रहा है, चाहे वो प्रत्यक्ष या परोक्ष एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की बात हो, Ayurveda को भारतीय समाज में एक मुख्य धारा में लाने की हो, हॉस्पिटल्स बनाने की हो, हर्बल गार्डन्स हैं, गांव घर के लोग जुड़े हुए अपने आप को महसूस करते हैं, चाहे योग हो या Ayurveda हो। और उसके बाद तमाम तरह की शोध पत्र जो Acharya Balkrishna ने खुद भी कई शोध पत्र जो है ऑथर किए हैं, उसके बाद फिर Ayurveda को लेके तमाम तरह के पौधे, बॉटनिकल डिक्शनरी क्रिएट करना, इंसाइक्लोपीडिया बनाना, इस सब पे Patanjali Research Institute में काम चल रहा है। इन्हीं सब बातों पे हम आज बात करेंगे। आचार्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है और इतने व्यस्त समय में आपने हमारे लिए समय निकाला और कैमरा सेटअप करने में भी हमें काफ़ी समय लग गया, आपने धैर्य के साथ हमें ये सारा काम करने दिया, तो स्वागत है आपका।
जी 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 अजीत भाई, बहुत धन्यवाद और आपकी चैनल के लिए बहुत शुभकामनाएं, क्योंकि राष्ट्रवाद और हमारी भारतीय परंपरा को लेकर के आप कुछ समाज को देना चाहते हैं, तो हमारी बहुत शुभकामनाएं आपके लिए।
जी जी, आभार। आचार्य जी, सबसे पहला प्रश्न है और थोड़ा कह सकते हैं कि थोड़ा नकारात्मक है, क्योंकि पतंजलि को लेके, पतंजलि एक इंटरप्राइज के रूप में जिस तरह से हज़ारों करोड़ की एक प्रॉपर्टी बन के आई है और किसी ने सोचा नहीं था कि ये इस स्तर तक जाएगी, और उस कारण चाहे कॉरपोरेट्स हों या अन्य लोग हों, कई बार भ्रांतियां फैलाते हैं, Ayurveda को pseudo science कह देते हैं। इन सब को लेके आप कैसे देखते हैं इन लोगों को कि हज़ार आपने अच्छे काम किए और उसमें से एक काम हो सकता है कि उसमें थोड़ी सी कमी रह गई हो, तो उसको इतना ज़्यादा मैग्नीफाई करके दिखाया जाता है। आप इस तरह के क्रिटिसिज्म को, आलोचना को कैसे देखते हैं?
भारत में आज जो एक स्वीकार्यता है योग Ayurveda की, लोगों के मन में जो एक भावना है, वो कभी इस स्तर पर स्वीकार्यता किसी संस्थान के प्रति या व्यक्तियों के प्रति कभी रही नहीं। तो हमारे लिए ये इससे बढ़कर के और कोई बात हो नहीं सकती है कि देश की जनता हमारे प्रति विश्वास का भाव रखती है, तो वह हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि उस विश्वास को बना करके हम आगे बढ़ें। और पतंजलि ने व्यापार के उद्देश्य से या अपने साम्राज्य को फैलाने के उद्देश्य से कभी कोई कार्य नहीं किया, अपितु हमने यह सोचा कि अपनी परंपरा, ऋषि संस्कृति, उसको आश्रय बना करके हम किस तरह से लोगों को लाभ पहुंचा सकते हैं। तो लाभ पहुंचाने के लिए हम लगे तो उसी में लोगों ने स्वीकार किया, इसलिए पतंजलि बड़ा बन गया। जहाँ तक रही विरोध की बात, क्योंकि लोगों ने कभी सोचा नहीं था, जो एक गुरुकुल से निकले हुए विद्यार्थी, जो संस्कृत और शास्त्र को पढ़ने वाले लोग, जो बड़े-बड़े जो आजकल के जो प्रोफेशनल और कॉमर्शियल इंस्टीट्यूट के पढ़े हुए ना हो, तो उनके द्वारा भी इतना बड़ा काम हो सकता है। लोग ऐसा सोचते थे कि टाई और सूट लगा करके बड़े काम होते हैं। हमने कहा कि टाई और सूट की आवश्यकता नहीं है, धोती भी हो तो चलेगा, पर इसके अंदर होना ज़रूरी है। यह हमने लोगों को बताया और इसका कारण ये भी रहा कि आज बहुत सारे जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं, पहले उनको लगता था कि यदि तुम्हारी ड्रेस थोड़ा सा भी थोड़ा भी कहीं कुछ वो लगे तो उनको लगता था कि कहीं तुम्हारी क्षमता के ऊपर प्रश्न चिन्ह तो नहीं। पर आप आज देखेंगे बड़े बड़े विद्वान साइंटिस्ट यानी एक परिपाटी बन गई। इसी तरह से आपने देखा होगा जितने भी एम एन सीज या बड़ी बड़ी कंपनियां थी वो ऐसा मानते थे कि सिर्फ एक्टर्स और दूसरे जो लोग हैं या वो फूहड़ उसका प्रदर्शन है उसके द्वारा सामान को बेचा जा सकता। आज उन्हीं कंपनियों को जब आप संस्कृति की बात, वेदों की बात, उनके नाम और इतना ही नहीं संस्कृत तक में विज्ञापन बना रहे हैं, तो मैं ये मानता हूँ कि इनडायरेक्ट रूप में वो हमारी ही सफलता, हमारी ही विजय है। क्योंकि हमारा काम प्रोडक्ट बेचना नहीं है, हमारा काम है कि जो उत्पाद भी बेच रहे हों तो उनको रास्ते पर लाना। इसी तरह से आपने देखा होगा कि पिछले दो तीन सालों में बहुत ज़्यादा जो एम एन सीज़ ने अपने प्राइस को भी कंट्रोल किया है। कई जो पुराने पुराने सामान थे उनके रेट यानी महंगाई यूँ तो बढ़ रही है पर उनके सामान का एम आर पी कम हुआ है। इसका कारण यही है कि पतंजलि ने इतना टक्कर दिया कि उन लोगों को मजबूरी से अपने उत्पाद के मूल्य जो ज़्यादा लूट रहे थे लोगों को, उस लूट को बंद कराने का काम भी हम पतंजलि के उत्पाद नहीं दे रहे, यानी दूसरे के उत्पाद को भी हम मजबूर कर रहे हैं कि आपको एक क्वालिटी पे वो दे और उचित प्राइस पर दे दे, तो ये हमारी सफलता है। जहाँ तक बात रही कि नकारात्मकता जो फैलाने का प्रयास है वो तो सदियों से रहती रही है और जनता की स्वीकार्यता की वजह से वो लोग इस तरह के मंसूबों में सफल नहीं हुए हैं और आगे भी नहीं होंगे। तो कार्य, क्योंकि जब आप कुछ सामान के लिए जाते हैं, कुछ चीज़ खरीदने के लिए जाते हैं, तो ऑब्वियसली आप परिवार के सेहत स्वास्थ्य का कोई अविश्वसनीय चीज़ों को लेकर के आप उनके ऊपर कोई परेशानी पैदा तो नहीं होना देना चाहिए परिवार। तो विश्वास का स्तर और प्रयोग करने के बाद जब प्रामाणिकता कोई प्रामाणिक हो जाती है चीज़, तो आदमी उसका प्रयोग करेगा, स्वीकार करेंगे और लोग कर रहे हैं।
पतंजलि एक मतलब योग और Ayurveda को हटा के भी एक बहुत बड़ा एंटरप्राइज है जो लाखों लोगों को प्रत्यक्ष और परोक्ष तरह के रोजगार से भी जोड़ता है। थोड़ा सा उस पर भी बताइए कि आपने किसानों को कैसे मतलब इस फोल्ड में लिया। अभी हम देख रहे थे तो लोगों ने बताया कि इससे मतलब इस ज़मीन से जुड़ी हुई काफ़ी ज़मीन जो आपने शायद लीज पे ली हुई है और उसमें आपके अपने उत्पाद के लिए जो कच्चा माल होता है, रॉ मटेरियल होता है, आप वहाँ से सोर्स करते हैं। तो इस तरह से स्वदेशी चीज़ें सिर्फ मैन्युफैक्चर ही नहीं हो रही बल्कि रॉ मटेरियल तक आप खुद ही उपजा रहे हैं और लास्ट प्रोसेसिंग और लेबलिंग तक पतंजलि ही करता है। तो इसमें कितने लोगों को आप रोजगार या मतलब कितने लोगों का घर चल रहा होगा?
देखिए, इसमें परोक्ष और प्रत्यक्ष दोनों देखा जाए, क्योंकि हम लोगों का जो मुख्य जो कार्य है हम उसमें फूड में है, हर्बल कॉस्मेटिक में है, अभी रुचि सोया के माध्यम से इडेबल ऑयल के ऊपर है, कमोडिटी में है। तो ये तीन हमारे क्षेत्र हैं। Ayurveda बढ़ा तो जब Ayurveda बढ़ेगा तो उसका जो लाभ है सबसे पहले किसान को मिलेगा।
हम्म।
जैसे कोरोना के टाइम पर तुलसी, अश्वगंधा, गिलोय की डिमांड बढ़ी, तो वो कहाँ उगेगा?
जी जी।
खेतों में उगाएगा। कौन उगाएगा? वो किसान उगाएगा। हमारे आदिवासी, वनवासी, जो गांव में रहने वाला जो गरीब किसान मजदूर है सीधा। तो अश्वगंधा पहले यदि सौ डेढ़ सौ रुपये किलो था तो चार सौ पाँच सौ रुपये किलो पहुंच गया। तुलसी का जो सूखा हुआ हमारे को जो उसके वो मिलता था पंचांग जो है वो बीस पच्चीस रुपये किलो मिलता था तो अस्सी नब्बे रुपये किलो पहुंचा। तो यदि Ayurveda बढ़ता है तो उसका सीधा जो डायरेक्ट बेनिफिट है सबसे पहले फार्मर्स को मिलता है। इसीलिए उसके बाद में फिर उसी सामान को बेच करके बनी हुई औषधि में से थोड़ी सी दवाई खा के परिवार को भी स्वस्थ कर सकता है। तो ये देश की इकोनॉमी देश में ही रहे, यानी देश का पैसा देश में रहे, इसके लिए एक तो स्वदेशी कंपनी हो बनाने वाली और मटेरियल स्वदेशी हो, तो इससे बढ़कर के और कोई बात हो नहीं सकती। तो ये पतंजलि ने किया। आज लाखों लाखों किसान, जैसे एलोवेरा की बात, एलोवेरा हम लोगों ने बड़े लेवल पर शुरू किया। उससे पहले एलोवेरा जूस भी विदेशों से आता था, तो भारतवर्ष में बड़े स्तर पर एलोवेरा का उत्पादन भी हम लोगों ने शुरू करवाया। तो इसलिए मुझे इस बात को कहते हुए हमें गर्व है कि चाहे वो आंवला हो, चाहे एलोवेरा हो, चाहे तुलसी हो, कोई भी छोटी सी छोटी सी आज लाखों किसान, चाहे प्रतापगढ़ में पहले प्रतापगढ़ का ही आंवला नहीं बिकता था, क्योंकि यूपी में प्रतापगढ़ आंवले के लिए एक प्रतिष्ठित स्थान माना जाता है। अब हम लोग आप देखेंगे अब राजस्थान से लेकर के मध्य प्रदेश से लेकर के यूपी में और जगह पर भी आज लाखों किसान आंवले की खेती कर रहे हैं। तो इससे यदि इनडायरेक्ट देखें तो आज हम लोग एक लाख टन से ज़्यादा आंवला खरीदते हैं, एक लाख टन से ज़्यादा एलोवेरा खरीदते हैं, तो वो तो हज़ारों हज़ारों यानी कि कई सौ करोड़ का सामान खरीदा जाता है। तो एक एक किसान को यदि पाँच पाँच दस दस लाख रुपया भी पहुंचता है तो भी आप समझिए कि हम लाखों लाखों किसान परिवार को लाभ पहुंचा रहे हैं।
जी जी।
तो वो कार्य एक तो सीधे तौर पर इसी तरह से फिर बाकी जितने भी, चाहे वो सप्लाई चेन वाले हों, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग के लिए, जैसे हमारे पास सीधे सीधे तौर पर पतंजलि और रुचि सोया मिला ले तो हमारे पास पैंतीस चालीस हज़ार से ज़्यादा लोग होते हैं जो कर्मचारी जो सीधे तौर पर हैं। तो जो सपोर्ट के लिए जितने भी जो सहयोगी जो लोग हैं उनकी संख्या मिला ले तो, तो एक लाख से ज़्यादा हो जाती है। तो ये हम लोग डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप में काम कर रहे हैं। और उसका बेनिफिट भी हम लोग यदि प्रोडक्ट के दृष्टि से देखें तो लगभग दस लाख दुकानों के माध्यम से प्रतिदिन हम लोग करोड़ों लोगों तक पतंजलि पहुंच रहा है। और दुकानों के चिकित्सा के माध्यम से करीबन हमारे पास तीन हज़ार से ज़्यादा चिकित्सालय। और अजीत भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे जो चिकित्सालय हैं वहाँ पर फ्री कंसल्टेंसी है। सरकारी हॉस्पिटल में भी पर्ची बनाने का पैसा बनता ही बनता, हमारे यहाँ दस रुपया भी नहीं लगता है, तो वो फ्री कंसल्टेंसी है।
दस रुपया तो लगता है।
योगा की करीबन अभी तो कोरोना की वजह से ऑनलाइन कक्षाएं चल रही हैं, एक लाख से ज़्यादा जो है हमारी ऑफलाइन कक्षाएं चलती थी वो निःशुल्क चलती हैं। दस लाख से ज़्यादा लोग जो शिक्षक हमारी वॉलंटरी सर्विस दे रहे हैं। तो इस बड़े लेवल पर यानी रोगियों की दृष्टि से देखें तो करीबन तीस हज़ार से पचास हज़ार पेशेंट डेली आता है। कोरोना के टाइम पर हम लोगों ने कोरोनिल के माध्यम से लोगों ने बहुत सारे विवाद करने का प्रयास किया। और ये देखिए एक सामान्य सी बात है कि कोई भी औषधि या कोई भी क्लेम हम कर रहे हैं, एक दिन के लिए भी हम औषधि नहीं बेच सकते हैं, क्योंकि प्रजातंत्र है, लोकतंत्र है। आप जाके कहीं भी किसी की शिकायत कर सकते हैं, आप कोर्ट में जा सकते हैं। क्या कोरोनिल को लेकर के पचासों लोग कोर्ट में नहीं गए?
बिल्कुल गए।
यदि आज भी मेरी कोरोनिल डंके की चोट पर बिक रही है, मतलब हम सही हैं। जो प्रोपोगंडा करने, षड्यंत्र करने वाले लोग गलत हैं। हमने जो पहले दिन कहा था, आज हम भी उसी बात पर कायम हैं और हमारी कोरोनिल भी काम कर रही है। और दूसरी बात, प्रोपोगंडा करने से कोई चीज़ थोड़े दिन चला करती है और एक एक लेवल तक चलती है। आज एक करोड़ से ज़्यादा परिवारों की कोरोना से रक्षा की है तो कोरोनिल नहीं करी है, तो कितना बड़ा योगदान है। एक करोड़ लोगों में से मान लीजिए भगवान ना करता कोई एक दो लाख लोगों की भी यदि प्राण की रक्षा हो गई, मृत्यु से बच गए, तो कितने बच्चे अनाथ होने से बच गए, कितने माँ बाप की गोद सूनी होने से बच गई, और कितना यदि आर्थिक लूट की यदि मैं हम बात करें, आप सब जानते हैं कि इस समय पर कितनी लूट मची थी चारों तरफ, तो उस लूट से बचाने का और भय, लोग इतने भयभीत थे कि लोगों को लगता था कि कोरोना आ गया तो वो ख़त्म है, कुछ होने उपाय नहीं। तो उसने एक तरह से कोरोना यदि घर में है तो आदमी के मेंटली भी उसको जो है ना ये संतुष्टि रहेगी कोरोना हो जाएगा तो मेरे पास रखी है औषधि, मैं खाऊंगा तो ठीक हो जाऊंगा। तो पतंजलि उस स्तर पर काम कर रहा है। इसीलिए हम जो बेनिफिट है, आर्थिक रूप से जो लाभ मिल रहा है, उनकी संख्या भी लाखों में है। उन उत्पाद और उनके हमारे जो योग Ayurveda से जो लाभ मिल रहा है उनकी संख्या करोड़ों की संख्या है। यदि चिकित्सा की दृष्टि से भी आप देखते हैं तो Patanjali yog peeth में आकर के चिकित्सा कराने वालों लोगों की संख्या अभी तक Ayurveda के माध्यम से हमारे चिकित्सालय में और पतंजलि में दस करोड़ से ज़्यादा है। योग की दृष्टि और कंट्री की बात करते हो तो करीबन सत्तर से ज़्यादा देशों के लोग यहाँ आ चुके हैं। कार्य की दृष्टि से बात करते हो तो जो आयुष ने जो काम नहीं किया अनुसंधान के लिए, वो पतंजलि ने किया। तो एक एक कार्य का यदि मूल्यांकन हो, एक एक विषय पर यदि हम चर्चा करें तो घंटों चर्चा की जा सकती है और उसका मूल्यांकन के लिए वो राष्ट्रीय स्तर पर नहीं, हम वैश्विक स्तर पर उसका मूल्यांकन कर सकते हैं।
इसी से आप जो कह रहे हैं कि हम मुफ्त में चिकित्सा उपलब्ध कराते हैं, इसी से मतलब एक छोटा सा उत्तर दीजिएगा कि ये पैसा कहाँ से आता है? जो हम एफएमसीजी बेच रहे हैं उससे आप रूट कर रहे हैं या?
जी, हम लोगों ने देखिए हम यदि कॉमर्शियल भी करते हैं, ये पूरा चैरिटी के लिए है।
जी।
हम जो भी कर रहे हैं, ये हमारा जो मॉडल है एक तरह से सेल्फ सस्टेनेबल मॉडल है, क्योंकि इसीलिए लोगों को देखिए, हमको सेवा भी करनी हो, लोगों से दान मांग करके हमने पहले ये पतंजलि योगपीठ बनाया, ये लोगों के डोनेशन से हुआ।
जी।
यदि डोनेशन की आप बात करें तो पचास रुपये से लेकर के पाँच हज़ार तक लोगों ने दिया। यदि सबसे ज़्यादा किसी के कंट्रीब्यूशन से किसी इंस्टीट्यूट का निर्माण हुआ तो ये पतंजलि फेज वन है जहाँ आप बैठे हैं। तो जो गतिविधि में जैसे आप यहाँ बैठे हैं, हमारे को करीबन करीबन लगभग हमारा तीस चालीस लाख रुपए महीने का खर्चा है। यदि आय की मैं बात करूँ कि कुछ आय होता है क्या इसमें, आय इतना होता है कि जो पेशेंट आकर के ठहरते हैं उनसे पचास रुपये से लेकर के हज़ार रुपये तक चार्ज होता है। थोड़ा बहुत जो थेरेपी करते हैं पंचकर्मा वगैरह उससे होता है, यानी कि दस लाख रुपया आय होता होगा टोटल, खर्चे चालीस लाख होता है, यानी कि मेरे को तीस लाख रुपये महीने के अलग व्यवस्था करनी है। इसी तरह से जो रिसर्च सेंटर में आप जा कर के देखते हैं, करीबन करीबन महीने में हमारा जो खर्चा है चार से पाँच करोड़ रुपए का मंथली खर्चा है। तो उसमें आय आय डायरेक्ट कोई भी आय नहीं है, वो खर्चा ही खर्चा है। तो वो कहाँ से आता है? हम लोग पतंजलि Ayurveda के जो उत्पाद लोग खरीदते हैं, हम सस्ते में उपलब्ध करा देते हैं, उसमें से जो आय होता है वो इन सब गतिविधियों में। आज हम लोग कई स्कूल चला रहे हैं, गुरुकुल चला रहे हैं, हमारी यूनिवर्सिटी बहुत सस्ती है, आज हम यूनिवर्सिटी चलाते हैं। आयुर्वेदिक कॉलेज में भी जो सरकार द्वारा निर्धारित जो शुल्क है उतना ही लेते हैं, इसके अलावा नहीं लेते हैं। तो ये सारे गतिविधियों के लिए आज हम हमारे पास एक ही स्रोत है, दिव्य फार्मेसी और पतंजलि Ayurveda के जो उत्पाद हैं जो लोगों को घरों तक पहुंचाते हैं, उससे जो आय होता है वो सारी गतिविधियों में हम लगाते हैं।
Ayurveda से ही जुड़ा अगला सवाल कि Ayurveda को छद्म विज्ञान या pseudo science कह के बहुत बार डिसमिस करने की कोशिश की गई, लेकिन हमने देखा है कि उसकी स्वीकार्यता आपने भी बताया कि वो लगातार बढ़ती ही जा रही है, उसका ग्राफ जो है ऊपर जाता ही जा रहा है। तो एक तरफ वो pseudo science वालों का गिरोह है, दूसरी तरफ मैं अभी रिसर्च इंस्टीट्यूट गया था और वहाँ पे मॉलिक्यूलर बायोलॉजी हो, केमिस्ट्री में वहाँ पे शोध हो रहे हैं जो बहुत ही मुझे लगता है state of the art laboratories हैं जहाँ पे शोध हो रहा है। तो कुछ वैसे अनुसंधान या शोध के बारे में बताइए जिसका लाभ जो है समाज को पहुँचा या आप उस दिशा में हैं कि उसका लाभ जो है बृहद समाज को पहुँचेगा।
मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो कोरोना का टाइम हुआ, कोरोना जब कोरोना भारत में पहुँचा भी नहीं था, उससे पहले हम लोगों ने रिसर्च शुरू कर दिया था। जब चाइना में हमको कोरोना के विषय में पता चला, उसी टाइम पर हम लोगों ने कि कितनी जड़ी बूटियाँ जो संभावित रूप से कोरोना के लिए काम कर सकती हैं, तो हम लोगों ने यहाँ पर उसको सिमुलेशन कहा जाता है, डॉकिंग एक अलग अलग कंप्यूटर उसके माध्यम से उसके वायरस को लेकर के डॉकिंग करी जाती है। तो वो हम लोगों ने शुरू करा था कि कौन सा कंपाउंड उसके लिए इफेक्टिव हो सकता है। तो हमने पाया कि जो अश्वगंधा है वो उसमें जैसे हमने करीबन 100 जड़ी बूटियाँ ली, 100 जड़ी बूटियों का करीबन हम लोगों ने 1000 कंपाउंड के ऊपर काम शुरू किया। तो हमने देखा कि अश्वगंधा उसमें काम कर रहा है। जब हमने पहली बार कहा कि अश्वगंधा कोरोना के लिए लाभकारी हो सकता है तो लोगों ने बहुत मजाक उड़ाया, बाकी को तो छोड़ दो, Ayurveda वालों ने भी भरोसा नहीं किया, क्योंकि Ayurveda में किसी तरह के बैक्टीरियल और वायरल डिजीज के अंदर, ठीक है, इम्यूनिटी के लिए, बॉडी के रेजिस्टेंस के लिए, शरीर की वृद्धि के लिए, ताकत के लिए तो अश्वगंधा था, परंतु किसी ने वायरल और बैक्टीरियल डिजीज के अंदर किसी तरह से अश्वगंधा का शास्त्रीय रूप में वर्णन नहीं था, तो उन्होंने भी स्वीकार नहीं किया। हम डटे रहे, हम अपने काम पे लगे रहे। लगने के बाद हम लोगों ने इन विवो करी, इन विट्रो करी, फिर हम लोगों ने क्लिनिकल कंट्रोल करी, क्लिनिकल ट्रायल करी, सारे काम गवर्नमेंट्स के रूल्स और प्रोटोकॉल के तहत किया। लोग समझ पाते उससे पहले पहले पतंजलि ने औषधि, लोगों को लगता है कि रातों रात में निकाल दिया, कोरोना आया तो बाबा ने दवाई बना दी। भाई उसके पीछे आपने देखा हमारे पास 500 से ज़्यादा टॉप लेवल के साइंटिस्ट हैं, वर्ल्ड के टॉप लेवल के साइंटिस्ट हैं कि बाबा ने सोचा और दवाई नहीं निकली, वो रात दिन काम करते तो चीज़ें होती हैं। इसके अतिरिक्त तो आज भी रिसर्च के लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दुनिया के टॉप लेवल के रिसर्च जर्नल्स में आज हमारे आर्टिकल पब्लिश हो रहे हैं और टक्कर यदि दुनिया को यदि Ayurveda की प्रतिष्ठापना और Ayurveda को लेकर के जो एक तरह से दकियानुसी और बकवास जो करते हैं लोग, उनको जो जैसे कहते हैं ना करारा जवाब आज पतंजलि दे रहा है। मैं आपको बताता हूँ, अभी थोड़े दिन पहले आपने सुना होगा गिलोय को लेकर के एक बात फैली मीडिया में, लोगों ने कहा कि गिलोय से जो है लीवर खराब होता है, लीवर डैमेज होता है, तो वो एक तरह से फेक न्यूज़ था, वो रिसर्च भी फेक था। वो हम लोगों ने चैलेंज किया, हमने उन लोगों को भी भेजा, फिर आयुष मंत्रालय को हमने कहा, आयुष मंत्रालय ने भी कहा कि ये गलत है, पर हम इस स्थिति तक पहुंच चुके हैं कि उनको इस बात को हम मना करके छोड़ेंगे। उसी रिसर्च पेपर में मैं आज आपके माध्यम से पहले बता दे रहा हूं, उनको उसी रिसर्च जर्नल के अंदर में गिलोय के लाभ को भी पब्लिश करना पड़ेगा। तो इस लेवल पर हम प्रखरता के साथ में हम, हम सामना कर रहे हैं लोगों का, इस तरह के जो नकारात्मक तत्व हैं उनका सामना कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास विज्ञान विज्ञान किसी की बपौती नहीं है। वो बुद्धि और साधन, इंफ्रास्ट्रक्चर भी चाहिए, बौद्धिक क्षमताएं भी चाहिए। तो इंफ्रास्ट्रक्चर भी है पतंजलि के पास, बायोसेफ्टी लेवल 3 लेवल का रिसर्च लैब हमारे पास है, हिंदुस्तान में इकलौती आयुर्वेदिक और यौगिक संस्थान किसी संस्था के पास है जो हमारे पास सेटअप है। और इसी तरह से जो इक्विपमेंट्स के लेवल पर यदि आप बात करें, दुनिया की बेहतरीन से बेहतरीन इक्विपमेंट्स है। ब्रेन की बात करें तो दुनिया का बेहतरीन से बेहतरीन साइंटिस्ट आज हमारे पास है। तो इसीलिए हम दुनिया के सामने अपनी बात को सिद्ध करने के लिए भी तैयार हैं और कोई बकवास करेगा तो उसको सटीक उत्तर देने के लिए हम लोग तैयार हैं।
आपने रिसर्च पेपर की बात की तो आप ही का रिसर्च पेपर जो कोरोनिल को लेके था, उसमें जो आपने जिस, मैं तो मतलब वैज्ञानिक आदमी नहीं हूँ तो इसलिए मैं मतलब मोटे तौर पे ही बात करूँगा, उसमें जो आपने शोध के लिए जो आ, कुछ सुझाव दिए थे या जो भी आपका हाइपोथेसिस था या जो भी प्रक्रियाएं थी, उसी को बाद में ओरल वैक्सीन जो डीआरडीओ बना रहा था, शायद एच टू जी उसका नाम है, तो शायद आप ही के रिसर्च को रेप्लिकेट किया गया।
हाँ, टू डी जी में जो है, टू डी जी का मैं आपको बताता हूँ, वो सबसे पहले हम लोगों ने काम किया, क्योंकि मैं ये भी बता दूँ आपको, डीआरडीओ से जुड़े साइंटिस्ट भी हमारे यहाँ काम कर रहे हैं, कुछ एक दो रिटायर्ड भी काम कर रहे हैं, कुछ वहाँ पर जो रिसर्च स्कॉलर्स थे बच्चे जो है वो काम कर रहे हैं।
हाँ, टू डी जी, माफ कीजिए। अच्छा। हम्म, हम्म।
तो टू डी जी का हम लोगों ने सबसे पहले कहा कि टू जी, टू डी जी जो है आपके कोरोना वायरस के लिए इफेक्टिव हो सकता है, और डीआरडीओ ने काम किया, हम उनका धन्यवाद करते हैं, उन्होंने काफ़ी उसके आगे काम किया, पर जो शुरुआत थी कि उसके लिए वो कारगर हो सकती है, विशुद्ध रूप से पतंजलि का काम है।
हम्म, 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 हम्म। जी, जी।
और मुझे इस बात को बड़ा बड़ा कष्ट होता है कि उन लोगों ने पतंजलि का कहीं ना कहीं उस कार्य के लिए योगदान को बताने की जगह पर उसको छिपाने का प्रयास किया, परंतु दुर्भाग्य से पतंजलि का ही जो रिसर्च पेपर है, आज डेढ़ लाख से ज़्यादा लोगों ने उस पेपर को देखा, पढ़ा और आज रेफरेंस के रूप में भी रिसर्च के टू डी जी का कोई रेफरेंस है तो सिर्फ हमारा ही रिसर्च पेपर है और कुछ भी अभी तक भी अवेलेबल नहीं है। तो भाई तुम्हारा कोई रिसर्च पेपर नहीं है, कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, कुछ भी नहीं है, तुम्हारा आधार क्या है? तो उनके पास इसका भी कोई उत्तर नहीं है। क्योंकि दर्द तब होता है लोगों को, दुनिया में कोई भी चीज़ होती है तो पतंजलि का नाम आ जाता है, पतंजलि आगे है। अभी जैसे कोई किसी तरह से Ayurveda को लेकर के कोई बात करता, आज मैं आपको बताता हूँ, हम लोग वर्ल्ड हर्बल इंसाइक्लोपीडिया के ऊपर काम कर रहे हैं।
जी, जी, जी।
1999 से लेकर के 2010 तक डब्ल्यू एच ओ ने पूरी दुनिया के अंदर जो बॉटनी बेस्ड मेडिसिन सिस्टम जो कहते हैं कि जड़ी बूटी पेड़ पौधे आश्रित जो चिकित्सा पद्धतियां हैं, उन चिकित्सा पद्धतियों में कितनी तरह की तो पद्धतियां हैं और कितने पेड़ पौधे यूज होते हैं, उसके लिए बड़ा काम शुरू किया था डॉक्यूमेंटेशन का।
हम्म,
वो 2010 में वो काम बंद हो गया।
हम्म,
वो लोग सिर्फ इतना ही काम कर पाए कि कितनी तरह की पैथियां, उनकी 3-4 वॉल्यूम किताब छपी, इसके अलावा कुछ नहीं कर पाए।
हम्म,
मैं जब यूएनओ गया था जेनेवा में, वहीं डब्ल्यू एच ओ के ऑफिस में भी ये काम बोल करके आया था, उनको दे करके आया था पूरे हम लोगों की समरी जो है, जो हम रिसर्च कर रहे हैं।
हम्म,
मैंने कहा जो काम तुम नहीं कर पाए वो काम आज हम कर रहे हैं, डंके की चोट पर। जो काम तो काम बोलता है ना, क्योंकि आज मैं बात को कहने के लिए आपको कुछ भी बातें कह सकता हूँ, पर तथ्य और प्रमाण तो नहीं हो सकता ना वो। तो हम जब काम कर रहे होते हैं वो प्रमाण होता है, बातें कर रहे होते हैं तो बातें भी हो सकती हैं। तो हमने जाकर वहीं बात कही और आज हम दुनिया का सबसे बड़ा ग्रंथ वर्ल्ड हर्बल इंसाइक्लोपीडिया हम लोग हैं जिसने पहली चेक लिस्ट बनाई। दुनिया के अंदर लगभग 3,60,000 तरह के पेड़ पौधे वनस्पतियाँ होते हैं, उनमें से करीबन साठ पैंसठ हज़ार जड़ी बूटियाँ पेड़ पौधे ऐसे जो औषधीय रूप में प्रयोग किए जा सकते हैं। दुनिया में कहीं ना कहीं रिसर्च के माध्यम से, ट्रेडिशनल मेडिसिन के माध्यम से 12 लाख से ज़्यादा हम लोगों ने रेफरेंसेज इकट्ठे करे हैं। 1800 से ज़्यादा भाषाएं उन वनस्पतियों को हमने इकट्ठी की है। 2000 से ज़्यादा ट्राइबल्स की जो हमने उसके अंदर हम लोगों ने उनकी यूज जो जो ट्रेडिशनल जो उनके यूज होते हैं उनको हमने उसके अंदर डाला हुआ है। तो एक बड़ी टीम है, ये सब काम करने के लिए समय भी लगता है, बुद्धि भी लगती है, टीम भी लगता है, और टीम के साथ साथ में सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है एक सशक्त निर्देशक की, जो निर्देशन दे और जो एक गाइड कर करके एक लेवल पर चीज़ों को पहुंचाए। तो वो काम पतंजलि कर रहा है। तो काम निरंतर चल रहा है। लोगों को कई बार आ, आ, लोगों तक चीज़ पहुंचने में टाइम लगता है, कई बार जो पहुंचती भी है तो सीमित लोगों तक पहुंचती है, पर नेगेटिव होती है तो वो एकदम तुरंत पूरी दुनिया में छा जाती है। बस इतनी ही है। तो हम पूरे जोर शोर से काम कर रहे हैं भाई। जी
एक विवाद आईएमए का भी उठा था और एलोपैथी को लेके, और वस्तुतः हम देख रहे हैं कि एलोपैथी का पूरी दुनिया के मेडिकेशन सिस्टम पे एक मोनोपोली है और पतंजलि ने कहीं ना कहीं उस मोनोपोली को चैलेंज किया था।
जी।
ये लोग लगातार आप लोगों के ऊपर, बेसिकली वो Ayurveda पे भी नहीं, पतंजलि से उनको लगता है कि समस्या है और उन पे ये हावी होने की कोशिश करते रहते हैं। तो इस विवाद को आप मतलब कैसे देखते हैं कि ये किस तरह से, क्या भारत की बाकी चिकित्सा पद्धतियां उनके सामने हीन है या कालांतर में मतलब इतना समय बीत गया, हमारे ग्रंथों को डिस्ट्रॉय कर दिया गया, लाइब्रेरीज में आग लगा दी गई और हजार साल की गुलामी थी, वो सारे ग्रंथ जो हमारे खो गए या नष्ट हो गए, तो उनको टक्कर देने के लिए एक तो ठीक है कि आप लिटरेचर भी तैयार कर रहे हैं कि डॉक्यूमेंटेशन भी चल रहा है, और दूसरा है कि Ayurveda में आप लगातार मेडिकेशन और रिसर्च भी चल रहा है। इससे आपको लगता है कि सिर्फ एक पतंजलि हो या और भी ये एक्सपैंड करे, रेप्लिकेट हो ये मॉडल उसको टक्कर देने के लिए?
देखिए, सबसे पहली बात तो यह अजीत जी कि आ, अभी एक जो मानसिकता फैलाई गई, एक भ्रम फैलाया गया एक बड़े लेवल पर कि आयुर्वेदिक औषधि खाने से लीवर डैमेज हो जाता है, किडनी खराब हो जाती है, ये हो जाता है, वो हो जाता है। वो अभी लोगों को किसी का भी कोई कोई एलोपैथी डॉक्टर पास जाए वो कहेगा आयुर्वेदिक तो नहीं खाता, खाता है तो बंद कर दे।
हम्म।
भाई वो किस अधिकार से इस बात को कह सकता वो आदमी? तेरे को Ayurveda का जब कक्खा नहीं पता है, तुमने कुछ पढ़ा नहीं है, जाना नहीं है, क्यों?
हम्म। हम्म।
क्योंकि एक या तो वो अज्ञानता में है या तो प्रायोजित षड्यंत्र का पार्ट है।
हम्म। हम्म।
ये दो ही कारण हो सकते हैं, तीसरा कोई कारण नहीं है। तो इसका ये दोनों का कारण में भी जो अज्ञानता का कारण है तो उसके लिए Ayurveda वाले हम लोग दोषी हैं, क्योंकि हम अपने विज्ञान को प्रतिष्ठापित नहीं कर पाए, लोगों तक पहुंचा नहीं पाए।
हम्म। जी।
हालांकि इतने सारे आयुर्वेदिक के प्रैक्टिशनर्स हैं, इतनी सारी संस्थाएं हैं, कॉलेजेस हैं, उसके बाद में भी यदि कोई कोई सड़क चलता हुआ आदमी Ayurveda को लेकर के कुछ भी बोलता रहे तो ये तो हमारी ही तौहीन थी। दूसरी बात, आज आप भाई दीदी नेट पे सर्च करोगे ना, एडवर्स इफेक्ट ऑफ एलोपैथिक, आपको एलोपैथिक नहीं मिलेगा, Ayurveda का बहुत सारे रिकॉर्ड मिलेगा।
हम्म।
क्यों? क्योंकि रिसर्च के नाम पर तो वही लोग हावी थे, उन लोगों की मोनोपोली थी। तो उन्होंने अपनी दवाई पर तो कम रिसर्च किया, अपने साइड इफेक्ट और अपने जो हार्मफुल जो जितने भी चीज़ें थे उतना जा, जागृत नहीं किया। हालांकि एलोपैथी के दवा के ऊपर ही, पैकेट के ऊपर ही लिखे होते हैं उसकी कितने कितने साइड इफेक्ट हैं। यदि एक आदमी ढंग से पढ़ ले तो एक गोली एलोपैथी खाना भारी हो जाएगा उसको। पर Ayurveda में जब कुछ भी नहीं है, पर उसको इतना, उसको एक तरह से अपमानित किया गया, उसको दबाने का प्रयास किया गया, तो हम लोगों ने, परमात्मा की कृपा हम मानते हैं, हमारे पास कोई साधन नहीं था, तो हमने काम किया। तो Ayurveda को जो उसका स्थान है उस जगह पर पहुंचाने के लिए पतंजलि श्रद्धेय स्वामी जी के नेतृत्व में हम सब लोग मिलकर के काम कर रहे हैं। तो एलोपैथिक वाला प्रोपोगंडा भी, एलोपैथिक में कोई दवाई नहीं, Ayurveda से दवाई आ गई, उनको कैसे सहन हो सकता है? उन षड्यंत्रकारियों को तो आपको पता है कि लाखों लाखों रुपए का बिल बनाना था। भाई कोरोना की दवाई नहीं, एक व्यक्ति हॉस्पिटल में एडमिट होता है, लाखों रुपए का बिल बनता है, तो फिर काय का बन रहा भाई? ये बड़ा प्रश्न है। तो जिन लोगों ने अपनों को खोया, जितने लोगों की डेथ हुई, वो सब गवाह हैं क्या हुआ है। जो अच्छे डॉक्टर हैं वो सम्मान के पात्र हैं, उनका हम बंधन करते हैं, वो बिल्कुल प्रणम्य हैं। परंतु बहुत सारे लोग तो वो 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 उनको तो जैसे कहते हैं ना, उनको तो वो पराश्रित हैं, उनको जो पढ़ाया गया है, जो सिखाया गया उस पर। पर हम कहते हैं, हमको एलोपैथिक से भी विरोध नहीं है, हम कहते हैं कि भाई औषधि वो होनी चाहिए जो रोग के लिए हितकारी हो, वो कहीं से भी हो सकती है, आप उस औषधि को दीजिए, कम मूल्य पर हो और हितकारी हो। तो ये उनको जलन और दर्द था। इससे Ayurveda की प्रतिष्ठा होने से एक चीज और जुड़ गई कि बाद में हमको पता चला कि उन लोगों में एक एक ऐसा तबका, एक षड्यंत्रकारियों का एक ऐसा तबका भी था, उनको ये दिख रहा था, वो उनको Ayurveda से भी परेशानी नहीं थी, Ayurveda से आगे वो दिख रहे थे कि यदि Ayurveda की प्रतिष्ठा हो गई तो भारतीय संस्कृति और सनातन परंपरा के प्रति लोगों की रुचि बनेगी। आईएमए का जो प्रेसिडेंट था, हमने वो कोर्ट ने जजमेंट दिया, उसने कहा कि तुम जो है किसी भी, और उसने फिर लोअर कोर्ट के डिसीजन के लिए चैलेंज किया हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट ने कल उसको नहीं रिलीफ दिया। तो ये बात प्रामाणिक हो चुकी है ना कोर्ट से भी कि भाई तू दवाई के आड़ पे धर्म का धंधा करता है, हमने औषधि के आड़ पे धंधा नहीं किया, हमने Ayurveda को Ayurveda के रूप में प्रचारित किया, पर तुमको डर लगता है कि Ayurveda होने से भारतीय संस्कृति की स्थापना होगी, इसलिए वो तबका वो Ayurveda को, योग को, कई कंट्री में योग को बैन कर दिया गया। स्लम्स कंट्री में क्रिश्चियंस लोगों ने पर एक तबका उसको करता है, क्योंकि उनको दिखता है कि योग की प्रतिष्ठा हो गई तो भारतीय संस्कृति की प्रतिष्ठा हो जाएगी। भयभीत वो लोग हैं, षड्यंत्र वो करते हैं जो भयभीत होते हैं। तो विज्ञान तो विज्ञान तो विज्ञान है ना। हमने कभी तो नहीं कहा कि इसका बल्ब का आविष्कार किसने किया, मोबाइल का किसने किया, टेलीफोन का किसने किया, हम तो नहीं कहते, वो तो वैज्ञानिक था ना। तो भाई हमारे ऋषि महर्षियों ने यदि योग का आविष्कार कर दिया, Ayurveda का आविष्कार कर दिया, वो वैज्ञानिक थे, तो उन ऋषियों को हम वैज्ञानिक की तरह से क्यों नहीं देख पाते? उन्होंने कब कहा कि Ayurveda खाने वालों को हिंदू बनना पड़ेगा? उन्होंने कब कहा कि योग करने के लिए तुमको हिंदू बनना पड़ेगा? तो जो स्वामी जी कहते हैं कि भाई वो मानव बनता है जो बढ़िया योग करने वाला व्यक्ति होता है, मुसलमान भी होगा तो सच्चा मुसलमान बनेगा, क्रिश्चियन होगा तो सच्चा क्रिश्चियन बनेगा। तो आज हमको न-, नकली की जगह असली बनने की आवश्यकता है। असली बनाता है योग, असली बनाता है Ayurveda.
Maharshi Sushruta को शल्य चिकित्सा का जनक कहा जाता है और शायद दो साल पहले आईएमए ने एक बार फिर हल्ला किया था जब Ayurveda के जो चिकित्सक हैं उनको शल्य चिकित्सा का अथॉरिटी दिया गया कि आप भी परफॉर्म कर सकते हैं। इस विडंबना को आप कैसे देखते हैं कि जिस व्यक्ति ने
देखिए ये ना एक पूरा Ayurveda में शल्य पहले भी था और आज भी है। मैं आपको बताता हूँ, क्षार सूत्र से लेकर के बाकी जो सर्जरी की विधाएं Ayurveda में भी हैं, आज भी हैं। हमारे यहाँ भी आप देखेंगे, मेरे यहाँ भी ऑपरेशन थिएटर है, ओटी है पूरा, मेरे पास डॉक्टर्स हैं। तो मैं आपको एक बताना चाहता हूँ, इन लोगों ने ऐसा भ्रम फैलाया, भाई वही जो एंट्रेंस एग्जाम है नीट पास कर करके बच्चे एलोपैथिक में जाता है, वही पास करके Ayurveda में जाता है, वही पाँच साल वो पढ़ते हैं, वही बीएमएस वाले पढ़ते हैं। और जो पीजी के अंदर वही ढाई तीन साल आपको लगते हैं, ढाई साल वही हमारे वाले Ayurveda वाले को लगते हैं। तो जब Ayurveda की सर्जरी करने के लिए नहीं कहा गया कि बीएमएस को सब सर्जरी करेगा, भाई जो सर्जरी की पढ़ाई जिसने करी होगी, जिसने Ayurveda में भी एमएस होता है, एलोपैथिक में भी एमएस होता है, तो Ayurveda में भी जिसने एमएस किया, पिछले सरकारों ने क्या कर दिया कि उनको लिमिट, लिमिटेशन में बांध दिया कि इतनी तरह की सर्जरी कर सकेंगे। तो उसमें कहा कि इसके अतिरिक्त भी बाकी भी सर्जरी, सर्जरी कोई पैथी थोड़ी है, सर्जरी तो स्किल है भाई, नॉलेज तो डिग्री तो एमएससी सर्जरी करेगा ना, स्किल भी है तो कोई, कोई सड़क चलता हो जाकर के सुई धागा लेकर सिलने तो नहीं बैठेगा आपको। तो ये एक षड्यंत्र के तहत ऐसा प्रचारित किया गया कि जैसे मानो कि कोई बिना, बिल्कुल बिना पढ़ा लिखा आदमी आकर के सर्जरी करेगा, तो ये पूरी तरह से षड्यंत्र और प्रोपेगेंडा, ये कुछ नहीं है। और इस तरह की चीज़ें ज़्यादा दिन चलती भी नहीं है, जो सत्य है वो लोगों के सामने है और आती है।
पतंजलि का कंट्रीब्यूशन आपने बताया कि फार्मर्स इकोनॉमी को लेके, कृषकों की अर्थव्यवस्था को लेके बहुत बड़ा रहा है। आपने कहा करोड़ों लोगों के घरों में जो है पतंजलि के उत्पाद भी पहुंच रहे हैं और लोग जो है खुद भी उपजा रहे हैं और उसको परिवर्धित भी कर रहे हैं, तमाम तरह की चीज़ें। कोई एक ऐसा इंस्टेंस बताइए, सबसे पहले आप जब कांटेक्ट करने गए होंगे किसी किसान को तो वहाँ कोई झिझक रही या किसी परेशानी का सामना करना पड़ा, या बड़े-बड़े प्लॉट्स जब आप लीज पे लेते हैं तब कोई समस्या आती थी शुरू में?
नहीं, हम लोग अभी भी ज़्यादातर हम लोग कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कम करते हैं, हम लोग डायरेक्ट परचेज ज़्यादा करते हैं।
अच्छा।
हम लोग फार्मर से उगा करके फार्मर से ख़रीदते हैं, क्योंकि उसमें उनको फ्रीडम भी रहता है। हम लोगों ने मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी करा है बहुत सारे आइटम के बहुत बार, कि उनको बाद में विचारों को ये ना हो जाए कि उन्होंने पैदा तो कर दिया, कोई खरीदने वाला ही ना हो, तो हम लोगों ने ऐसे भी करें। और कई कई बार ऐसा भी हुआ कि जैसे हम लोगों का जैसे एलोवेरा के टाइम पर हुआ, एलोवेरा का हमको बहुत डिमांड था, हमने बहुत लेना शुरू कर दिया, तो हमने कॉन्ट्रैक्ट तो करी सौ फार्मर से, वो उगा दिया हज़ारों फार्मर ने। फिर बाद में ऐसी स्थिति हो गई, हमको भी कई बार पीड़ा भी हुई कि हमने कहा भाई हमको जितनी रिक्वायरमेंट्स है उससे ज़्यादा तो हम कैसे खपत कर पाएंगे, तो वो स्थितियाँ भी पैदा हुई हैं। फिर हमने कहा कि भाई पहले आप हमसे पूछ लो, फिर आप पैदा करो। तो एक तो ये स्थिति। दूसरी चीज़, जब ये शुरुआत हुई थी, जब इसकी यदि मैं बात करूँ तो जो शुरुआत है, आंवला जूस पिया जा सकता है, ये कभी किसी की कल्पना में नहीं थी, हमारे दिमाग में भी नहीं था। आंवला ठीक है, रसायन है, गुणकारी है, लाभकारी है, आदमी आंवले का मुरब्बा खाता है, आदमी का सूखा खाता है, च्यवनप्राश खाता है, ये तो प्रयोग होता था, आंवले का चूर्ण प्रयोग होता था।
खाता है आदमी, सुखा के फाँकता है।
तो फिर पहली बार हमको लगा कि आंवले का जूस भी हम लोगों को दे सकते हैं, जो लाभ हो सकता है। तो ये क्यों दिमाग में आया? क्योंकि जब हम लोग बैठे थे, ऐसी चर्चा कर रहे थे पूज्य स्वामी जी और हम, कई सारे किसान आए, कहने लगे जी आंवला बहुत है, उसका रेट बढ़ नहीं रहा है, पंद्रह सालों से रेट बढ़ा नहीं है, तो हम ऐसा सोच रहे हैं कि उसको जो है ना हम आ, आ, उसको पेड़ों को काट दें। तो स्वामी जी ने कहा नहीं, पेड़ों को मत काटो, आंवला हमको दे दो। मैंने कहा महाराज जी आंवले का करोगे क्या इतना, हमको तो बोले ऐसा करते हैं, इसका जूस बनवाते हैं, फिर जो है लोगों को कहेंगे कि आंवले का जूस जो है सेहत के लिए बहुत लाभकारी होता है, तो रसायन है वो तो पी रहे। मैंने कहा कड़वा होता कोई पिएगा? बोले नहीं, इसको हम करते हैं। तो ऐसे सिर्फ हमारा कोई मकसद, हमने सोचा भी नहीं था कि आंवले का जूस का कोई मार्केट भी खड़ा हो जाएगा। तो पचासों कंपनी आंवले का जूस बेचती, हम भी बेचते हैं, तो फिर जूस कहाँ निकालें, हमारे पास कोई मशीनें वगैरह तब थी नहीं। फिर हमने पता किया, फिर पंजाब ले जा करके और ट्रक भर भर कर ले जा करके वहाँ से जूस निकाला। लंबी कहानी है, पर उनके आंवले के पेड़ कटने से बच गए। और आज मुझको लगता है कि आंवले का रेट जिस तेज़ी से बढ़ता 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 जा रहा है, दूसरा उत्पाद का, किसानों के किसी उत्पाद का इतना मूल्य बढ़ा नहीं होगा। तो इस तरह की चुनौतियाँ भी आई हैं, संघर्ष भी किया है, अच्छा भी लगता है जब हमारे किए हुए प्रयास से जब किसी को लाभ पहुंचता है।
जी जी। आ, चुनौतियों की अगर बात करें तो पिछली कांग्रेस सरकार जो थी आपके ऊपर लगातार कई केसेज किए थे और बाद में जाके हाई कोर्ट ने सबको निरस्त कर दिया। तो क्या अभी भी आपको, अब नोएडा के फूड पार्क की अगर हम बात करें तो उसमें आपने भी ट्वीट किया था कि आपको कुछ परेशानी हो रही थी ब्यूरोक्रेसी से, तो क्या वो सारी चीज़ें अब सॉर्ट आउट हो गई हैं या फिर अभी भी, चूँकि एक तंत्र है जो डेढ़ सौ सालों का खड़ा किया हुआ तंत्र है, तो सरकार सत्ता बदल जाती है लेकिन तंत्र जो है उसी तरह से काम करता है, तो क्या वो परेशानी अब कम हुई है या समाप्त हो गई या उसी स्तर पे बनी हुई?
देखिए, आप काम करेंगे तो आपको परेशानियां तो आएंगी, और हम आ, आ, अपने कार्यों के लिए हमने किसी तरह से कोई राजनीतिक आश्रय नहीं लिया। हम ऐसा मानते हैं कि राजनीति वो होनी चाहिए जहां अच्छे कार्यों को हम विघ्न न डालें।
जी।
राजनीति वो नहीं होना चाहिए कि गलत कार्यों को भी आप प्रश्रय दो या अच्छे कार्यों को आप हतोत्साहित करो, वो तो आप सही कार्यों में विघ्न न डालें।
हम्म।
तो अभी भी बहुत सारे विभाग हैं, डिपार्टमेंट हैं, छोटी-छोटी चीज़ों में इंटेंशनली टारगेट किया जाता है। और आप जानते हैं कि मीडिया के लिए मसाला चाहिए होता है, बहुत छोटी सी बात हो, जैसे पीछे हुआ कि हमारे एक औषधि के ऊपर पूरे प्रायोजित ढंग से, जो आंवले जूस की बात मैं बता दूं, हमारा बिकता था अपना जो है सी एस डी कैंटीन में, आर्मी कैंटीन में बिकता था।
जी जी। आर्मी कैंटीन में, जी जी।
आर्मी कैंटीन में बिकने के बाद में, क्योंकि एफ एस एस I के गाइडलाइन के अंदर में वो आंवला जूस, वो जूस की कैटेगरी में नहीं, वो मेडिकेटेड जूस है, तो उस जूस के अंदर में जो पैरामीटर्स के अंदर, क्योंकि बिटरनेस तो होती है ज़्यादा, आंवले के अंदर कसैलापन होता ही है, वो कसैलापन की मात्रा जो नॉर्मल से ज़्यादा थी उसके अंदर, तो नहीं तो आंवला का का, उन्होंने कहा कि इस फ्रेम के अंदर जूस कैटेगरी के फ्रेम में ये नहीं फिट बैठता।
अच्छा। जी जी। हम्म हम्म।
तो वो उसमें भी क्या था, किसी ने जानबूझ करके पीछे से कराया, जबकि सीएसडी कैंटीन का जो सामान बिकता होता है तो सीएसडी कैंटीन के जो ऑथराइज पर्सन आते हैं वो सैंपल कर करके ले जा करके तब वो परीक्षण किया जाता है।
अच्छा। बेचने का जी।
तो वो जो चीज़ थी पीछे से करके हल्ला मचा दिया कि सीएसडी कैंटीन में पतंजलि का प्रोडक्ट फेल। क्यों?
हम्म, ये अभी तक बोला जाता है।
हाँ, तो ये जो अभी भी बिकता है हमारे सारा सामान सीएसडी कैंटीन में, तो क्या कि ये प्रायोजित ढंग से इस तरह का एक प्रोपोगंडा किया जाता है कि लोगों को कई बार समझने में भी, आने में भी परेशानी होती कि ये चीज़ तो शायद हुआ होगा, ऐसा लगता है। पीछे हमारे नूडल्स को लेकर एक बार हुआ, एक बार तो बहुत मज़ेदार घटना घटित हुई कि उसने कहा, वो जो भी आप उसको समझ लो ये सही घटना है, वो नूडल्स को जो है पके हुए नूडल को लेकर के प्लेट में दिखा रहा है कि ये देखो, इसमें देखो कीड़े पके हुए नूडल में जो कीड़े चलते हुए।
जी।
मैंने कहा भाई ऐसा कौन सा कीड़ा था, नूडल तो पक गया, कीड़ा जो है जिंदा रह गया।
कीड़ा नहीं पका, हाँ।
तो इस तरह की स्थितियाँ होती, वो भी चीज़ दिखाया जाता है, वो भी लोग कई बार विश्वास कर लेते हैं। तो इतना ही होना चाहिए। जहाँ तक विश्वास की बात रही, हम कहते हैं कि एक आदमी एक दिन में न तो सज्जन होता है न तो दुर्जन होता है। आदमी के अतीत और इतिहास, आदमी हो, व्यक्ति हो, संस्था हो, उसको देख करके हमको भरोसा भी करना चाहिए और हमको अभरोसा भी करना चाहिए। तो अविश्वसनीय एक दिन में विश्वसनीय नहीं होता, विश्वसनीय एक दिन में अविश्वसनीय नहीं होता। दूसरी चीज़, हम जब देश को परिवार समझते हैं, देश हमारे लिए परिवार है, देश हमारे लिए बाजार नहीं है, तो हम परिवार के लिए कभी कोई गलत काम हम नहीं करेंगे, ये हमारा वादा है और इसी संकल्प के साथ हम लोग काम करते हैं।
हम्म, अंतिम प्रश्न आचार्य जी ये है कि आपने और Baba Ramdev ने और पतंजलि संस्था ने हमारे जीवन में योग और Ayurveda को स्थापित किया है, इसमें कोई दो राय है ही नहीं। किसी को संदेह है तो वो शायद वो गलत चीज़ें पढ़ रहा होगा या फॉलो कर रहा होगा। लेकिन साथ ही आपने ये भी सुनिश्चित किया है कि आने वाली पीढ़ियों के लिए आपके जो एजुकेशनल एंडेवर्स हैं, जो शैक्षणिक आप लोग जो कार्य कर रहे हैं, चाहे रिसर्च इंस्टीट्यूट हो, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए कि कैसे आप आने वाली जनरेशन तक इस संस्कृति को, Ayurveda को, योग को, भारतीयता को, सनातन को आप पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं।
पूज्य स्वामी जी के प्रयास से मैं इसमें माननीय प्रधानमंत्री जी का भी धन्यवाद करूंगा कि जो लॉर्ड मैकॉले ने जो हमको सैकड़ों वर्ष पहले एक थोपा था हमारे सर पर, शिक्षा को आधार बना करके पूरी संस्कृति विध्वंसन का एक जो षड्यंत्र किया गया था, उसको तोड़ने के लिए भारतीय शिक्षा बोर्ड के रूप में बोर्ड अब बन चुका है, उसका भी पाठ्यक्रम तैयार हो रहा है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
पूरे एजुकेशन सिस्टम के अंदर वो वैज्ञानिक होंगे, वो डॉक्टर्स होंगे, वो बड़े-बड़े रिसर्चर होंगे, सब होंगे, पर मन से वो भारतीय होंगे। ऐसे बच्चों की हम तैयारी करवा रहे हैं और भारतीय शिक्षा बोर्ड के माध्यम से वो कार्य भी बहुत बड़े लेवल पर पतंजलि के माध्यम से कार्य होगा आने वाले समय में। और अभी भी हम बहुत सारे स्कूल चलाते हैं, गुरुकुल चलाते हैं, विश्वविद्यालय चलाते हैं, वहाँ पर तो हम उसका ध्यान रख ही रहे हैं, पर देश के प्रत्येक विद्यार्थी के लिए वह अवसर मिले उसके लिए हम लोग काम कर रहे हैं।
तो जब हम इन जगहों पे आते हैं तब हमारे मन में जो कई मिथक हैं, Ayurveda को लेके हों, योग को लेके हों, वो टूटते हैं। जिस हर्बल गार्डन में मैं अभी हूँ, यहाँ पे सैकड़ों सैकड़ों ऐसी प्रजातियाँ हैं हर्ब्स की, medicinal herbs की, मतलब औषधीय गुणों वाले पौधों की। ये सारे पौधे जो है, एक भी ऐसा नहीं है जिनका किसी न किसी रोग के निवारण के लिए प्रयोग में नहीं लाया जाता है। तो इसका तो मैं इस वीडियो के अंतिम हिस्से, हिस्से में मैं आपको इसकी कुछ तस्वीरों और वीडियोस के साथ छोड़ के जाऊंगा ही। उसके साथ ही इस इंस्टीट्यूट में आप पाएंगे कि यहाँ पे एक अलग तरह से भी काम हो रहा है। एक तो मैंने आपको साइंटिफिक काम बताया, दूसरा साइंटिफिक काम ही है जो रिसर्च लिटरेचर से जुड़ा हुआ है। जैसे कि इतने सारे हर्ब्स हैं और इनका एक प्लान है कि वो वैश्विक जंगल भी यहाँ पे उसका रोपण करे। जंगल मतलब बड़े लार्ज स्तर का। इस गार्डन में जो हूँ लगभग इस, इसका खुद का ट्रैक एक डेढ़ किलोमीटर का है जो घूमते हुए अलग-अलग जगहों पे जाता है। तो मे, मेरा जो कहना है यहाँ पे कि यहाँ पे हर्ब्स के ऊपर काम हो रहा है, उनका डॉक्यूमेंटेशन हो रहा है और वो आप सुनेंगे अलग-अलग लोगों से जो मैंने इंटरव्यू किया, दो-दो मिनट तीन-तीन मिनट का क्लिप जो है आगे आप देखेंगे किस तरह से न सिर्फ भारत के औषधीय पौधों का बल्कि विश्व के औषधीय पौधों का उनको किस जगह पे कहाँ पे क्या कहा जाता है, उस सारी तरह की मतलब उन सारे नामों और बाईस सौ भाषाओं में मतलब इनका अनुवाद हो रहा है और इंसाइक्लोपीडिया बन रहा है सौ वॉल्यूम का।
सौ खंडों का बोटेनिकल इंसाइक्लोपीडिया बन रहा है, जिसमें हर्ब्स के नाम होंगे, कहाँ से ये आया है, ये सारी बातें आपको अलग-अलग वैज्ञानिक जो है इस वीडियो के अगले हिस्से में आपको बोलते हुए दिखाएंगे। पांडुलिपियों के ऊपर काम हो रहा है, जो आयुर्वेदिक पांडुलिपियां हैं, आ, जो महाभारत के टाइम का है, रावण का संहिता जो आपको कहीं नहीं मिलेगा, रावण संहिता वो है, ताड़पत्रों के ऊपर जो आयुर्वेदिक मतलब उड़िया में है, कन्नड़ा में है, तमिल में है, उन लिपियों में जो लिखे हुए हैं, तो उन ताड़पत्रों का इन्होंने कहा कि उनके पास लगभग पैंतीस हज़ार इतने ताड़पत्र हैं और उनके अलग-अलग मतलब जो डिजिटाइज उनको किया गया तो उस उन पन्नों की संख्या, डिजिटाइज पन्नों की संख्या पैंतीस लाख है। ये सारी बातें आप इस वीडियो के अगले हिस्से में देखेंगे।
ओम। पूज्य परम श्रद्धेय प्रातः वंदनीय स्वामी जी महाराज की प्रेरणा से और परम सिद्धेय पूज्य आचार्य जी महाराज के कुशल मार्गदर्शन में हम लोग यहाँ पे हस्तलिखित जो ग्रंथ हैं या मैनुस्क्रिप्ट हैं उनका कलेक्शन के काम कर रहे हैं। और इस क्रम में अभी तक हमने लगभग 35 लाख डिजिटलाइज पेज कर लिए हैं। 35 लाख के आसपास पेजों को कलेक्ट करके उनको डिजिटलाइज कर लिया है। नियर अबाउट 50,000 हमारे पास में ओरिजिनल पांडुलिपियाँ हैं। और अगर हम बात करते हैं पाम लीफ की तो कम से कम 50,000 पेज हमारे पास में पांडुलिपियों के जो पाम लीफ के ऊपर लिखी हुई जो मैनुस्क्रिप्ट हैं या हस्तलिखित ग्रंथ है उनका कलेक्शन हमारे पास में आज उपलब्ध है। ये जो प्राचीन हस्तलिखित ग्रंथ है इनमें Ayurveda की बहुत सारी ऐसी बातें आज भी उपस्थित हैं या लिखी गई हैं जो कि आज प्रकाश में नहीं हैं। तो जो हमारा मुख्य उद्देश्य है इस कार्य को करने का ये है कि हम इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के माध्यम से जितनी भी चीज़ें छुपी हुई हैं, हिडन है, Ayurveda का जो नॉलेज आज की डेट में हिडन है, उस नॉलेज को प्रकाश में लेकर के आएंगे। और आज भी बहुत सारी बुक ऐसी हैं कि जो Ayurveda में कहीं पे भी प्रकाश में नहीं है, उनको जो हस्तलिखित पांडुलिपियों के सहयोग से या उनके माध्यम से पतंजलि क्रिटिकली री एडिट करके और फिर उनको पब्लिश कर रहा है। इस काम में ये जो हस्तलिखियाँ हैं ये बहुत ही सहायक होती हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे पास जो कलेक्शन है उसमें लगभग 8 तरह की स्क्रिप्ट जिसको हम बोल सकते हैं, जैसे देवनागरी स्क्रिप्ट हो गई है, शारदा, श्रीमुखी और गुरुमुखी, श्रीलिपि, इन तरह की इस तरह की जो विभिन्न स्क्रिप्ट है वो हमारे पास में आज अवेलेबल हैं। और इनके अलावा जो हमारे पास पांडुलिपियों का कलेक्शन है वो विभिन्न तरह के विषयों पे है, जैसे कि Ayurveda हो गया, ज्योतिष हो गया, धर्मशास्त्र हो गया, न्यायशास्त्र हो गया, विभिन्न तरह के विषय के ऊपर हमारे पास में पांडुलिपियाँ जो है यहाँ पे हैं और हम उनके कलेक्शन, कोलेशन और उनको डिजिटलाइजेशन का काम कर रहे हैं। इसके अलावा कुछ ऐसी भी पांडुलिपियाँ हैं जो बहुत पुरानी हैं, जैसे कि Ayurveda में एक बहुत ही प्रसिद्ध ग्रंथ है जिसको हम लोग मदनपाल निघंटु के नाम से जानते हैं। तो इस मदनपाल निघंटु की जो कुछ पांडुलिपि है मैं उसमें से कुछ पांडुलिपि आपको दिखा रहा हूँ। ये काफ़ी प्राचीन पांडुलिपि है जो कि हमारे पास में जिसका संग्रह है।
तो यहाँ इस आ, मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि देखिए ये जो प्राचीन पांडुलिपि है इनमें जो संग्रहित ज्ञान ज्ञान है वो किस तरीके से प्रिजर्व है। और इसके बाद हम Patanjali yog peeth के माध्यम से इस पांडुलिपि को अगर देखें तो प्रॉपर वे से पब्लिश करके इस फॉर्म में लेकर के आ रहे हैं। तो जो ये कार्य है, ये जितने भी Ayurveda के रिसर्च स्कॉलर्स हैं या Ayurveda के अलावा जो भी ऐसे लोग हैं जो बॉटनी के ऊपर काम कर रहे हैं या पर्टिकुलर किसी एंशिएंट मेडिसिन को लेकर के काम कर रहे हैं, तो हम इस मैनुस्क्रिप्ट के माध्यम से उनको प्रकाश में ला सकते हैं। और इसके अलावा जो हमने यहाँ से बुक पब्लिश की हुई हैं, करीब हमारे पास में 28 ऐसी बुक्स हैं जो हमने फर्स्ट टाइम पब्लिश की हुई हैं, जो कि एक Ayurveda के लिए बहुत ही बड़ा और व्यापक कार्य है और उन सभी में इन ये पांडुलिपियों के सहयोग से ही किया किया हुआ है। इसके अतिरिक्त जो हम कोई बुक अगर किसी पांडुलिपि के माध्यम से प्रकाशित करते हैं तो उस बुक के स्टार्टिंग में या बुक के लास्ट में उस पांडुलिपि का पूरा परिचय देते हैं कि हमने वो पांडुलिपि कहाँ से प्राप्त की है और वो सारी चीज़ें, उनका रेफरेंस वगैरह कि हमको कितनी तरह की पांडुलिपियाँ कहाँ कहाँ से मिली हुई हैं। तो इस तरह से हम ये प्राचीन नॉलेज को, जो एंशिएंट नॉलेज था हमारे ऋषियों का, Ayurveda का और Ayurveda के अलावा अन्य शास्त्रों का, उनको इन पांडुलिपियों के संग्रहण के माध्यम से हम उनको संरक्षित कर सकते हैं। तो इसके अतिरिक्त जो है हमारे पास में एक पांडुलिपियों का बहुत ही बड़ा कलेक्शन है, मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। ये हमने देश विदेश से बहुत सारी पांडुलिपियाँ ला करके यहाँ पे उनको प्रिजर्व किया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इनको डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हमने इनको डिवाइड करके रखा हुआ है, जैसे रस मंजरी, रस तरंगिणी और ये सारे Ayurveda के सब्जेक्ट है, सारंगधर संहिता, सारंगधर पद्धति। इसके अलावा कुछ जो Ayurveda के ग्रंथ हैं, जो गोपाल दास रचित चिकित्सा सार हो गया है। इसके अलावा कुछ निदान ग्रंथ है Ayurveda के, वैद्य शास्त्र चिंतामणि, तो इस तरह के और योग रत्नावली, विभिन्न तरह के ग्रंथों का जो कलेक्शन है हमने पांडुलिपियों के रूप में किया हुआ है यहाँ पे। और इन पांडुलिपियों का जो संग्रहण है वो मानव जाति के लिए बहुत ही लाभप्रद श्रेष्ठ होगा। तो Patanjali yog peeth जो है, Patanjali yog peeth इन पांडुलिपियों के संग्रहण का कार्य कर रहा है। धन्यवाद।
पतंजलि हर्बल रिसर्च डिपार्टमेंट में आप सबका स्वागत है। और पतंजलि हर्बल रिसर्च डिपार्टमेंट में हम कई सारे प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, प्लांट टेक्सोनॉमी से related, plant identification, plant herbarium, और उसके साथ साथ एक सब स्पेशल प्रोजेक्ट चल रहा है जो कि विज़न और मिशन है पतंजलि के जो आप ये कह सकते हैं कि जो मार्गदर्शक हैं परम पूज्य Acharya Balkrishna जी, उनके विज़न और मिशंस में है। उनका एक ड्रीम प्रोजेक्ट है वर्ल्ड हर्बल एनसाइक्लोपीडिया का प्रोजेक्ट, विश्व भेषज संहिता इसको बोलते हैं, और ये हंड्रेड वॉल्यूम्स में हम कवर कर रहे हैं। इसमें जानकर आपको अच्छा लगेगा कि सिक्सटी थाउजेंड मेडिसिनल प्लांट्स की सभी प्रकार की information, starting from their Botanical name as well as their etymology, कि उसका ऐसा नाम जो है वो क्यों पड़ा। उसके साथ साथ उसका प्लांट का डिस्क्रिप्शन, बॉटेनिकल डिस्क्रिप्शन, एटमोलॉजी के साथ साथ उसके वर्निकुलर नेम्स। आपको जानकर अच्छा लगेगा, हम 2000 से ज़्यादा विश्व की भाषाओं को वर्निकुलर नेम्स में कवर कर रहे हैं। ये अपने आप में पहला एक विश्व का रिकॉर्ड है। साठ हज़ार मेडिसिनल प्लांट्स पर हम कार्य कर रहे हैं और जिसके अंदर एल्गी, फंजाई, ब्रायोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स, टेरिडोफाइट्स सभी हैं उसमें, सभी ग्रुप ऑफ प्लांट्स जो होते हैं। उसके अलावा हम इसमें 200 से ज़्यादा बोटनी बेस्ड मेडिसिनल सिस्टम्स को कवर कर रहे हैं, यानी कुछ ऐसा अनपब्लिश्ड डेटा जो आज तक कहीं पब्लिश नहीं हुआ है। कोई ऐसा सुदूर प्रदेश जैसे कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर एबोरिजिनल पीपल्स होते हैं, उनका डेटा कहीं पब्लिश नहीं होता है, लेकिन पूज्य आचार्य जी के संपर्क के अनुसार और जितना भी, क्योंकि पूज्य आचार्य जी ने बहुत भारत के साथ साथ विश्व के कई देशों में भ्रमण किया है, तो उसके साथ साथ बहुत सारी जानकारी के साथ साथ हम इस चीज़ को कंपाइल कर रहे हैं, उनका भी डेटा हम इसमें ले रहे हैं। यानी कि ऐसे हर्बल मेडिसिन्स को कवर किया जा रहा है जो विश्व में आज तक अपरिचित हैं, किसी ने उसको डॉक्यूमेंटेशन फॉर्म में नहीं लेके आए, कोई भी नहीं लेके आया। उसके अलावा भारत की ही लगभग 110 भाषाओं में हमने जो वर्निकुलर नेम्स हैं उनको कंपाइल किया है। और मेडिसिनल यूजेस हमने 6 लाख से ज़्यादा रिसोर्सेज इसमें यूज़ करे हैं। 6 लाख से ज़्यादा रिसोर्सेज का अर्थ है यानी बुक्स हो गई, रिसर्च पेपर्स हो गए और वेबसाइट्स जो हो गई, तो हमने इसमें लगभग 6 लाख, ये अपने आप में एक वैश्विक रिकॉर्ड है। और इसको 100 वॉल्यूम्स में हमने कंपाइल किया है, जिसके लगभग सत्तर वॉल्यूम जो है वो फाइनल स्टेज पर है, जो कि रेडी टू प्रिंट फॉर्म में है। आपको जानकर इसमें बहुत अच्छा लगेगा कि हर प्लांट का यहाँ पर संस्कृत नोमनक्लेचर के साथ हम उसको वैदिक टेक्सोनॉमी के साथ उसको हम पब्लिश कर रहे हैं, यानी हर प्लांट का संस्कृत नाम भी उसमें रहेगा। तो ये विश्व का एक पहला ऐसा कीर्तिमान है और जिसको, जिसके बहुत सारे कार्यों को इसमें आप देखेंगे 35,000 लाइन ड्राइंग्स और 35,000 हैंडमेड पेंटिंग्स, ये अपने आप में विश्व में एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है, क्योंकि आज तक बॉटेनिकल आर्ट्स तो विश्व में अवेलेबल हैं, लेकिन कहीं भी इस प्रकार का कार्य अवेलेबल नहीं है कि हैंडमेड पेंटिंग्स के साथ और जो कि बॉटेनिकल इलस्ट्रेशंस हों उनको लिया गया हो। और उसके साथ साथ ये एक ऐसा वैश्विक कार्य है जो कि डब्ल्यू एच ओ विश्व जो स्वास्थ्य संगठन है उसने 1999 में शुरू करके 2010 में उसको फाइनली बंद कर दिया, लेकिन वो कंप्लीट नहीं कर पाए। ये पूज्य आचार्य श्री का मार्गदर्शन है। हमारे यहाँ पर 300 प्लस साइंटिस्ट हैं जो इस कार्य में लगातार लगे हुए हैं। 10 सालों से, 10 वर्षों से निरंतर यह कार्य चल रहा है। मुझे बताते हुए बहुत खुशी का अनुभव है कि इसमें लगभग 70% हमारे पास गर्ल्स साइंटिस्ट हैं जिनके जीवन के और निर्वहन के साधन के साथ साथ हम यहाँ पर उनको जो है एक आध्यात्मिक स्वरूप में भी लेके आते हैं, ताकि दिनचर्या के साथ साथ आध्यात्मिकता के साथ साथ वो अपने कार्य को संपादित कर सकें। और इसका सारा जो मार्गदर्शन है वो पूज्य आचार्य श्री परम पूज्य स्वामी जी महाराज के थ्रू आता है। तो इस बात के साथ ही बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.